जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करने वाले हैं, बहुत लोग ऐसे रहते हैं जिनको रात्रि में स्वस्थ नींद नहीं आती और सुख संसाधन होते हुए भी उनके जीवन में सुख नहीं आता। ये बहुत बड़ी बात है कि बहुत लोग पैसे से सुख समझते हैं, उनके पास पैसा भी है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो अपने आप को सुखी महसूस नहीं करते। अंदर उनके ऐसी हड़बड़ाहट, ऐसी घबराहट रहती है अक्सर। उसका कारण है आपकी हथेली में चंद्रमा और राहु यदि युतिबद्ध हैं, हथेली की हम बात कर रहे हैं, तो ये सुख को, चैन को, नींद को, आराम को छीन लेते हैं, बेचैनी बढ़ा देते हैं। कैसे, अभी हम बात करते हैं। आइए पहले आज का हम पंचांग देख लेते हैं। तेरह मई सन दो हज़ार बाईस, दिन शुक्रवार, बैसाख माह शुक्ल पक्ष, संवत दो हज़ार उनासी, तिथि द्वादशी, नक्षत्र हस्त, राहु काल साढ़े दस से बारह, दिशा शूल पश्चिम दिशा। आज के समय में हर व्यक्ति शांति चाहता है, आज के समय में हर व्यक्ति सुख चाहता है और वास्तविकता भी है, ये सब कुछ चाहिए। लेकिन कई बार आपके घर में सब कुछ है, संसाधन है, पैसा है, सारे ऐशो आराम के जो भी कुछ हो सकता है वो सब कुछ आपके पास है, लेकिन उसके बाद भी आपके मन में शांति नहीं है। एक तो होता है कि निर्धनता है, घर में तनाव है, घर में क्लेश है। आज मैं अपोजिट सब्जेक्ट ले रहा हूँ ये कि घर में तनाव है, क्लेश है, पैसे का अभाव है, हारी बीमारियां रहती हैं, तो फिर जाहिर सी बात है कि आपको तनाव रहेगा, मन में घबराहट रहेगी, खराबी रहेगी। लेकिन सब कुछ है, फिर भी आपके मन में तंगी है, फिर भी आपको परेशानी है, उसका कारण है आपकी हथेली में विद्यमान राहु और चंद्र की युति। राहु चंद्रमा को ग्रहण लगा देते हैं, राहु मन की जो शांति है उसको भंग कर डालते हैं। अब आपकी हथेली में बहुत बारीकी से अध्ययन किया जाता है कि अब वास्तव में चंद्र और राहु की युति है। यहाँ आपकी हथेली में ये गद्दीनुमा जो स्थान है मेरे साथ को, ये चंद्रमा होता है। यहाँ इस जॉइंट से ऊपर, ये जो जॉइंट दिख रहा है आपको, इस जॉइंट से ऊपर यहाँ राहु होता है, नीचे केतु होता है।
इस चंद्रमा का ढलान कुछ लोगों का बाहर का होता है, जैसे हमारा कुंडली में है, ये बाहर की तरफ है। ऐसे ही कुछ लोगों का ये ढलान, ये मूवमेंट चंद्रमा का बिल्कुल अंदर की तरफ होता है और जहां राहु का पॉइंट है उसका मूवमेंट चंद्रमा की तरफ होता है। तो ये चंद्र और राहु की युति मानी जाती है। जन्म पत्रिका में तो बहुत आसान होता है ये देखना, आप भी देख लेंगे कैसे कि चंद्रमा के साथ राहु बैठे हो तो चंद्र ग्रहण बन गया, चंद्रमा की दृष्टि राहु पर हो, राहु की चंद्रमा पे हो तो भी मन में कुछ कुछ खराबी रहेगी। लेकिन चंद्र राहु तो कुंडली में अगर इकट्ठे बैठे हैं तो वो बच्चा भी पढ़ लेता है, दिख जाता है आपको। लेकिन उसके परिणाम कि वो जन्म पत्रिका के किस भाव में बैठे हैं, वो स्थिति देखी जाती है। एक नमूना मैं आपको दिखा भी देता हूँ कुंडली में। आइए आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ये कुंडली देखें। अब इस कुंडली में हमने चंद्रमा और राहु को पंचम भाव में बिठाया, या ये मान लें ये किसी की भी कुंडली है और उसकी कुंडली में चंद्र और राहु पंचम भाव में है। पांचवा भाव बुद्धि का होता है। अगर चंद्र ग्रहण दोष पंचम भाव में है और ये कोई स्टूडेंट है, छात्र है, तो इसकी पढ़ाई में इसको दिक्कतें रहेंगी, क्योंकि बुद्धि स्थान होता है, विद्या स्थान होता है। पढ़ेगा लेकिन मुश्किलों के साथ, यह याद नहीं रहेगा। आम व्यक्ति की कुंडली में है तो कहीं ना कहीं उस व्यक्ति को मन में अशांति व्याप्त रहेगी, बुद्धि हर समय भ्रमित सी रहेगी या डरी डरी सी रहेगी। अब हम अपनी हथेली की बात कर रहे हैं। बहुत लोग ऐसे जन्म पत्रिका ही नहीं, बहुत लोग ऐसे, तो वहां पर फिर उनकी हाथ की कुंडली देखी जाती है, यानी कि हाथ देखा जाता है या उनके चेहरे की रीडिंग की जाती है। अब ये चंद्र यही ग्रहण लगाएगा, यही चंद्र आपके मन को मजबूत करेगा और यही राहु बैठ करके अगर चंद्र से हट जाए या इसके कुछ समाधान हो जाए तो आपके जीवन में सुख शांति आपको महसूस होगी। आपको कई बार घर वाले पूछेंगे भाई आपको कमी क्या है, आपको टाइम पे आ, सारी चीज़ें होती हैं, आप फिर भी क्यों परेशान रहते हैं, कारण बताएं। आप कारण भी अच्छे से नहीं बता पाएंगे। ऐसा कई मैंने आ, जो साधक हैं, कई मैंने ऐसे उनकी हाथ की रेखाएं देखी हैं और ईश्वर की कृपा से भगवान का दिया उनके पास सब कुछ है, लेकिन हर समय मन में असंतोष व्याप्त रहता है, घबराहट रहती है। कई बार तो राहु का प्रकोप चंद्रमा के साथ इस हद तक बढ़ जाता है, आप माइंड न करें कि जीने की चाह तक खत्म हो जाती है। वो उनको कुछ भी अच्छा नहीं लगता, न किसी से मिलना, न कहीं जाना, न हंसना, न बोलना। कई बार ऐसे व्यक्ति अपने आप को कैद कर लेते हैं। तो देखो, ग्रहों का परिणाम बहुत दुष्कर होता है। अब इसके दो रास्ते हैं, हम इसका निवारण क्या करें।
अगर ऐसा व्यक्ति जिसको ऐसा है कि मेरे पास सब कुछ है लेकिन मैं बहुत परेशान रहता हूँ, रहती हूँ, बस ये है वो है, बहुत सारी बातें, तो देखो वो हिम्मत करके गायत्री मंत्र की दीक्षा ले या गायत्री महामंत्र को पढ़ना शुरू करे। अगर दीक्षा नहीं भी लेता है तो गायत्री मंत्र को बहुत अच्छे से वो पढ़ना प्रारंभ करें। और सबसे पहली बात तो मैं यही राय दूंगा, किसी विशेषज्ञ को अपना हाथ दिखावे और उसके उपाय करें। आगे बढ़ते हैं। अब पत्नी के साथ ऐसा है तो पति क्या उपाय करें, पति के साथ ऐसा है तो पत्नी क्या उपाय करें, किसी बच्चे के साथ ऐसा है तो उसके माता पिता क्या उपाय करें। उपाय यहाँ पर सेम होगा जो मैं बताने जा रहा हूँ। एक तो पूर्ण विधि विधान से रुद्रा अभिषेक कराया जाए, पूर्ण विधि विधान से। विधि विधान में चूक ना हो, ये ध्यान रखना। अनुष्ठान सब करवा लेते हैं और कर लेते हैं, लेकिन हर चीज का तरीका होता है। अब तरीके से होगा तो उसका काम अच्छे से बन जाएगा। कैसे? खाना सब बना लेते हैं लेकिन स्वाद किसी किसी के हाथ में होता। पेट सब भर लेते हैं लेकिन देखो भाई, खाने का जो स्वाद है ना वो हर आदमी के हाथ में नहीं होता, ये आपको मानना पड़ेगा साहब। ऐसे ही है हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र में ये चीज़ें होती हैं कि भाई शिक्षक बहुत हैं लेकिन किसी किसी शिक्षक की पढ़ाने का अंदाज ऐसा होता है कि जो उसके छात्र हैं ना, मन को मोह लेते हैं। आज भी आप अपने ज़माने के टीचर याद करेंगे तो कुछ कुछ टीचर ऐसे होंगे जो आपकी मन स्मृति में हमेशा उकरे रहते हैं, अरे वो हमारे सर थे, बहुत अच्छा पढ़ाते थे। तो वही वाली बात होती है अनुष्ठान के रूप में, अगर पूर्ण विधि विधान से अनुष्ठान हो अच्छा लाभ मिलता है। तो रुद्राभिषेक बहुत विधि विधान से कराए जाएं। उसके साथ साथ एक चीज और बताएं, इंद्राक्षी कवच के ग्यारह सौ पाठ ऐसे व्यक्ति के लिए विधि विधान से करवाइए, लाभ जरूर मिलेगा, जरूर लाभ मिलेगा। ऐसे व्यक्ति को सोमवार के दिन चांदी के गिलास से पानी, चंद्रमा से सफेद संबंधित चीज़ों का दान, लाइक कपूर का दान, दूध का दान, दही का दान, घी का दान, रुई का दान उसके हाथ से करवाया जाए सोमवार के दिन। ग्यारह सोमवार करा लें। और कितना? करीब चार सौ ग्राम के आसपास घी है, चार सौ ग्राम दिलाइए। चार ही क्यों? क्योंकि चंद्रमा जो होते हैं वो कर्क राशि के स्वामी होते हैं और कर्क राशि बारह राशियों में से चौथे नंबर पर आती है, फोर्थ नंबर पर आती है, इसलिए चार सौ ग्राम। ठीक है। अब राहु की बात आ गई। यहाँ बटुक भैरव के कुछ विशेष स्तोत्र होते हैं जो ग्यारह सौ पाठ बटुक भैरव के विशेष विधि से कराए जाएं।
इधर चंद्र के उपाय, उधर राहु के उपाय, तब उस व्यक्ति के जीवन में राहत आएगी। और नहीं तो वो व्यक्ति स्वयं करे तो गायत्री महामंत्र की चार छह महीने यदि वो मन लगा करके प्रातःकाल उगते हुए सूर्य को साक्षी समझ करके बैठ जाए, आलथी पालथी मार करके मेरुदंड को सीधा रखे, कमर को सीधा रखे, बैकबोन को, और हल्की हल्की आंखें खोली बंद मुद्रा में गायत्री मंत्र जपे। चार छह महीने में निश्चित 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 उस व्यक्ति को मानसिक बहुत बल मिलेगा, बड़ी शांति मिलेगी, सुख का सागर मानो उसके मन में लहराने लगेगा। करके देखे। अब हम लोग करते नहीं हैं, हम लोग सस्ता ढूंढते हैं कि आसानी से कोई भी आ जाए, सस्ते में हो जाए, ऐसा हो। जन्म जन्मांतरों के ये ग्रह होते हैं, कई कई जन्मों के ग्रह ऐसे होते हैं जो जिनका जब हमारे ऊपर प्रभाव बना रहता है ना, उसकी वजह से ज्ञात अज्ञात अनेकों पाप, अनेकों ऐसे पुण्य होते हैं जिनका विनाश महाविशेष रूप की शक्ति की साधना करके किया जा सकता है। ऐसे व्यक्ति को मोती की माला पहनने की राय दी जाए, सोमवार के दिन मोती की माला पहने। ऐसे व्यक्ति को अक्सर सोमवार के दिन भगवान शिव को जल चढ़ाना चाहिए और पूर्णिमा के दिन उन्हें चंद्रमा के दर्शन करके चंद्रमा को अर्घ्य देना चाहिए। और पूर्णिमा के दिन किसी साधु सन्यासी को पांच पूर्णिमा पीले या सफेद पांच वस्त्र उन्हें वो देवें और सफेद रंग की मिठाई देवें, कुछ दक्षिणा देकर के चरणों को छुवें, बहुत अच्छी शांति मिलती है। और देखो भाई, ये तो थी एक सामान्य रूप के सबके लिए बातें। अगर आप इस प्रकार की किसी बहुत बड़ी परेशानी से संबंध रखते हैं, परेशान हैं, तो उसके लिए आप किसी विशेषज्ञ को एक बार मिलने दिखा लें। लेकिन ये कोई मानसिक रोग नहीं है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कहीं ना कहीं उपाय करने से राहत ज़रूर मिलती है। आइए, हमने भगवान शिव की बात की है, चंद्रमा की बात की है, कुछ मानसिक अशांति की बात की है, तो भगवान शिव की साधना से जुड़ते हैं। आइए जुड़ें शिव साधना से।
ॐ आत्मा त्वं गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थिति संचारपदयो प्रदक्षिणविधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्।
उद्भासित शेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषित कंठ कर्ण विवरे नेतृत्वे स्वानरे। दन्ते त्वकृत सुन्दरां वरदरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वंदे देव उमापतिं सुरगुरुं वंदे जगत्कारणं वंदे पन्नगभूषणं मृगधरं वंदे पशूनां पतिं वंदे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनां वंदे मुकुन्दप्रियं वंदे भक्तजनश्रयं च वरदां वंदे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें, शिव शंभू का शुभ आशीष हम सब के ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, जिन जिन साधकों की रुद्राक्ष और विशेष प्रकार के यंत्र हमारे संस्थान में आए हुए हैं बनने के लिए, यानी कि उन सब के शीघ्र से शीघ्र प्राण प्रतिष्ठित करके हम भेज रहे हैं। जन्म पत्रिकाएं पुरानी सबकी भेज चुके हैं और वैदिक बनती हैं जो हमारे यहाँ, और नई वाली जो अब हैं वो शीघ्र से शीघ्र भेजने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
गुरुजी जो भी कुछ बताते हैं उनके प्रेरणा स्रोत हम कुछ भी करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। हमें वाकई मन की शांति मिलती है। जो दुनियादारी की जो शांति है जो वहाँ नहीं मिलती है वो हमें यहाँ आके मिलती है। घर की शांति बहुत बड़ी चीज़ है जो शायद आम घरों में अशांति के रूप में रहती है। हम ये महसूस करते हैं कि हम बहुत खुश हैं परिवार सहित आचार्य जी के उपायों के बाद।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।